तो कोविड आने वाला है, जैसा कि आपने खबरें देखी होंगी और मैंने एक लास्ट वीडियो आप लोगों के लिए बनाई थी कि देखो कोविड आएगा तो आप ये business कर लेना और इन business को करके आप अच्छा खासा पैसा घर बैठे बैठे कोविड के समय पर कमा सकते हैं। लेकिन एक दिक्कत सबसे बड़ी क्या हुई थी, उसमें मैं एक जानकारी देना भूल गया था, जो कि मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कोविड के समय आप मास्क, सैनिटाइजर, इसके अलावा मेडिकल से रिलेटेड प्रोडक्ट सेल करते हैं। तो आपको एक बात याद रखनी चाहिए, अगर आप इस बात को याद नहीं रखोगे तो आपके साथ बहुत गलत हो सकता है, जो कि मेरे साथ गलत हुआ था। हम लोग क्या करते हैं कि जैसे कोविड आता है और हमारे दिमाग में एक ख्याल आता है कि भाई इस समय क्या करें, नौकरी छूट चुकी है, फैमिली की हालत ख़राब है, घर में आर्थिक तंगी चल रही है और बहुत सारी समस्याएं चल रही हैं, तो इस कंडीशन में हमको क्या करना चाहिए। तो एक बड़ा इशू ये हमारी फैमिली में रहता है, आपकी फैमिली में भी रहता है। तो हम लोग देखते हैं कि मार्केट में एक business बहुत ही ज़्यादा बूम पे चल रहा है, वो है इसेंशियल आइटम का, मेडिकल प्रोडक्ट का। तो हमारे दिमाग में एक ख्याल आता है कि मेडिकल प्रोडक्ट का business कर लें तो कैसा रहे। तो उसमें आती हैं चीज़ें जैसे कि मास्क होते हैं, सैनिटाइजर होते हैं, या ऐसी बहुत सारी मशीनरी आती हैं जिसमें अलग-अलग तरह की मशीन आती हैं जिनसे बुखार देख सकते हैं, सैनिटाइजिंग मशीन आती हैं। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं। तो हम लोग क्या सोचते हैं कि हम इनको लेके सेल करें तो काफ़ी अच्छा रहेगा। लेकिन एक गलती मुझसे हुई थी जिसमें मैं फंसा था और उसके बाद मुझे समझ आया कि इस तरीके से काम नहीं करना चाहिए और वही गलती मोस्टली लोग करते हैं। लेकिन जिस दिन फंसेंगे उतना कमाई नहीं होगी, उससे ज़्यादा पैसा गवा चुके होंगे। लेकिन आप लोग इस वीडियो को देखोगे तो वो गलती आप भी नहीं करोगे। तो दोस्तों होता क्या है कि कोविड के समय पर आप मास्क तो सेल कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आसानी से आप सेल कर सकते हैं, घर पे मास्क बनवा सकते हैं, कॉटन के मास्क बनवा सकते हैं, थ्री प्लाई मास्क कहीं से खरीद कर सेल कर सकती हैं, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इसके अलावा बहुत सारे लोग क्या करते हैं, मास्क के साथ सैनिटाइजर भी सेल करना शुरू कर देते हैं। लेकिन आपको बताना चाहूँगा कि सैनिटाइजर हर कोई सेल नहीं कर सकता रूल्स के हिसाब से। सैनिटाइजर सेल करने के लिए ड्रग्स लाइसेंस होना जरूरी है। अब आपको बताना चाहूँगा कि मेरे साथ क्या हुआ था। मैंने पिछले लॉकडाउन में जब business शुरू किया था तो लॉकडाउन में बड़े परेशान थे, फैमिली इशू भी थे, पैसे की दिक्कत थी, तो हमें भी वही देखा कि भाई मास्क सेल हो रहे हैं सबसे ज़्यादा, इसके अलावा कोविड से रिलेटेड अलग-अलग चीज़ें हैं वो बहुत सेल हो रही हैं। तो मैंने उनका काम शुरू किया। जब मैंने उनका काम शुरू किया तो काफ़ी अच्छा काम चला, ऑनलाइन भी सेल किए। लेकिन कुछ समय बाद मेरी एक कंपनी से कांटेक्ट हुआ, गुजरात की एक कंपनी थी। उन्होंने बोला कि देखो रोहित भाई, हमने आपकी अलग-अलग जगह वीडियो देखी हैं जहां पर आप मास्कों के बारे में बताते हैं और मास्क आप सेल करते हैं। तो कोविड चल रहा है, मास्क आप सेल कर रहे हैं, मास्क के अलावा कोविड की जो मशीनरी है उनको आप सेल कर रहे हैं, तो हमारी जो कंपनी है वो सैनिटाइजर बनाती है, तो आप लोग अगर सैनिटाइजर भी सेल कर लें तो बहुत अच्छा रहेगा। मैंने कहा यार ये तो बहुत अच्छी बात इन्होंने बताई। तो हुआ क्या था कि सैनिटाइजर की उस टाइम पे जो पाँच किलो की कट्टी बाजार में मिलती थी लगभग सात सौ आठ सौ रुपये की मिलती थी, और उन्होंने मेरे को बताई थी कि चार सौ रुपये की मिल जाएगी, आठ सौ रुपये की सेल होती है, आराम से सेल होगी। मैंने कहा यार business भी फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट वाला है तो हम कर लेंगे तो बढ़िया ही रहेगा। तो उसके बाद मैंने उनको ऑर्डर दे दिया कि आप एक काम करो, आप सैनिटाइजर मेरे पास भेज दो। तो मैंने उनको ऑर्डर दे दिया बीस पच्चीस हज़ार रुपये माल का, और उसके बाद वो माल मेरे पास आ गया। जब माल आया मैं सेल कर रहा था आराम से, और उसके बाद एक मेरा दोस्त है जो कि एडवोकेट है, वो मेरे पास आया, एक दिन मुलाकात हुई उससे। तो उसने बोला कि देख क्या हूँ भाई रोहित कैसे business कर रहा है अपना कोविड के टाइम पे। तो वो मेरे पास आया आया तो बात हुई, तो उसने मेरे को एक जानकारी दी कि रोहित ये तू सैनिटाइजर जो सेल कर रहा है, ये सैनिटाइजर आप सेल नहीं कर सकते विदाउट ड्रग्स लाइसेंस। मैंने कहा अब भाई क्या करें? तो उसने बोला अगर तेरी गाड़ी पकड़ी गई है, तूने माल एक जगह से दूसरी जगह भेजा और तेरी गाड़ी पकड़ी गई और उसमें आपने ड्रग्स लाइसेंस की डिटेल नहीं दी है, तो आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है, जुर्माना लग सकता है, गाड़ी सील हो सकती है और आपको जेल तक हो सकती है। मैंने कहा यार ये तो बड़ा पंगा फंस गया, क्योंकि इतना पैसा कमाया तो है नहीं अभी, तो उससे ज़्यादा गवा देंगे और जेल हो गई तो और ज़्यादा दिक्कत। तो मैंने कहा तो भाई अब क्या करना चाहिए? तो उसने मेरे को एक सलाह दी कि रोहित तू अब सैनिटाइजर जितना ले लिया उसे तो निकाल दे भाई, आगे से सैनिटाइजर का मत करना। इसके अलावा मास्क वगैरह या दूसरे जो आइटम है उनका तू कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं। तो मैंने फिर क्या किया कि दूसरे जो आइटम थे उनका तो business किया, लेकिन सैनिटाइजर का business मैंने नहीं किया। अब भाई आप लोगों को मैं यहाँ पे यही सलाह देने वाला हूं कि मैंने जो सीख ली वहां से, वही सीख मैं आपको देना चाहता हूं, क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग रोडों पे मास्क सेल करते हैं, सैनिटाइजर भी बेचते हैं। इसके अलावा बहुत सारे लोग अपनी परचूने की दुकान पर सैनिटाइजर रख के बैठ जाते हैं, बहुत सारे लोग मेडिकल की दुकान पर सैनिटाइजर रख के बैठ जाते हैं। लेकिन मेडिकल वालों पे तो लाइसेंस होता है, वो सेल करते हैं, और बाई चांस कोई जांच वगैरह बैठती है तो उनको एक सहूलियत दे दी जाएगी कि भाई अगर इन आइटम को मेडिकल वाले नहीं देंगे तो कौन देगा, क्योंकि मेडिकल वाले पे वैसे तो डिग्री होती है, बाई चांस नहीं भी है तो वो सेल कर सकता है, उसके पास एक अथॉरिटी रहती है। और कोई भी जब उसकी जांच भी करेगा तो अगर उसके पास मेडिकल के लाइसेंस है या मेडिकल सर्टिफिकेट है तो लोग कह देंगे जो भी जाँच करने आएगा कि कोई दिक्कत नहीं भाई ये तो सेल करेंगे, और कोविड का टाइम है और इस समय ये नहीं सेल करेंगे तो कौन करेगा। इसके अलावा आप जैसे लोग अगर सेल करते हैं, जैसे आप परचूने की दुकान चलाते हैं, आप रोड पे सेल करते हैं, तो आप अगर ऐसा काम करते हैं तो आपके लिए दिक्कत खड़ी हो सकती है। तो अब की बार अगर कोविड आता है तो आप सैनिटाइजर को छोड़कर दूसरे जो भी आइटम है जिनको आप आसानी से सेल कर सकते हैं, आप थ्री प्लाई मास्क कर सकते हैं, कॉटन के मास्क सेल कर सकते हैं, और आपको बहुत सारी कंपनियों के मास्क मिल जाएंगे, एन नाइन्टी फाइव के एन नाइन्टी फाइव, इस तरह के मास्क आप सेल कर सकते हैं आसानी से, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको मास्क सेल करने में।
और बल्कि मैं तो आपको सजेशन दूंगा कि आपके यहाँ पर अगर मास्क की मैन्युफैक्चरिंग होती है तो आप माल खरीदिए, उसके बाद मास्क को ऑनलाइन सेल करिए। ऑनलाइन अच्छी खासी डिमांड रहती है, क्योंकि कोविड के टाइम पर लोग बाहर जाना पसंद नहीं करते, मेडिकल पे जाना पसंद नहीं करते, तो वो ऑनलाइन ऑर्डर करना पसंद करते हैं। और कोविड के टाइम पे भी बहुत सारे जो बेसिक आइटम होते हैं उनकी डिलीवरी बंद कर दी जाती है, सिर्फ और सिर्फ इसेंशियल आइटम की डिलीवरी ऑन रहती है। तो उस समय जो ये इसेंशियल आइटम है जैसे मास्क, सैनिटाइजर, ऐसे जो आइटम होते हैं इनकी डिमांड ऑटोमेटिकली बढ़ जाती है और उस समय सबसे ज़्यादा सेल निकलती है। तो आप अलग अलग प्लेटफॉर्म पर सेलिंग के लिए मास्क लगा सकते हैं। आप अपने घर पे मास्क बनवा सकते हैं कॉटन के, इसके अलावा आप टेलर से बनवा सकते हैं। आपके आसपास फैक्ट्रियां हैं तो थ्री प्लाई मास्क आप वहां से ले सकते हैं और K N ninety five, N ninety five ऐसे मास्क भी आप ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोगों के सवाल आएंगे कि रोहित भाई हमारे पास तो जीएसटी नहीं है तो अब हम कैसे सेल करें। तो सरकार का एक नया नियम आने वाला है, आप लोगों को बताना चाहूँगा, नोटिफिकेशन तो जारी हो चुकी है कि विदाउट जीएसटी भी कोई व्यक्ति ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर सेल कर सकता है। लेकिन कंडीशन सरकार ने ये रखी है कि आपका जो माल सेल होगा वो आपके ही राज्य में होगा, आपके राज्य से बाहर के ऑर्डर आपको नहीं मिलेंगे। जैसे आप उत्तर प्रदेश के रहने वाले हो तो आपको सिर्फ और सिर्फ उत्तर प्रदेश के ही ऑर्डर मिलेंगे, क्योंकि एक अगर आपके पास जीएसटी नहीं है तो एक ही स्टेट में आप सेल कर सकते हैं, अपने माल को दूसरे स्टेट में नहीं भेज सकते। तो बस आप लोगों से इतना सा निवेदन रहेगा कि आप लोग business करें, अगर इसेंशियल आइटम का करने की सोच रहे हैं तो मास्क का कर लें, लेकिन सैनिटाइजर का ना करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। आपकी इस चीज़ को लेकर क्या राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अभी मेरी एक वीडियो आने वाली है ई कॉमर्स business पर कि ई कॉमर्स business किस तरीके से शुरू करें, उसके बारे में ए टू जेड जानकारी रहने वाली है। अगर आप वो वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना, जिससे वो वीडियो सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। इस वीडियो को पहले ही लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देना, जिससे ऐसी वीडियो इन फ्यूचर आप लोगों को मिलती रहे। आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।